तो guys, आज की इस video में हम बात करेंगे Vi SIM की बेस्ट लेटेस्ट apn सेटिंग के बारे में। अब apn सेटिंग अगर आप अपने फ़ोन पर या फिर अपनी सिम पर कर लेते हैं तो बहुत ही ज़्यादा जो आपके नेटवर्क की स्पीड है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाती है। Vi के नेट काफ़ी ज़्यादा आपका स्लो चलता है या फिर नेटवर्क प्रॉब्लम आपको काफ़ी ज़्यादा फेस करनी पड़ रही है, तो इस apn सेटिंग को ज़रूर अपने फ़ोन पर अप्लाई कर लेना, because इस apn सेटिंग को अगर आप कर लेते हैं तो जो आपकी इंटरनेट की स्पीड है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाने वाली है। सो वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी, इस वीडियो को लाइक करना एंड प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं हर मंथ आपके लिए apn सेटिंग लाता रहता हूँ। So without wasting any more time let's get started. So guys, Vi SIM की apn सेटिंग करने के लिए सिंपल से आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है। एंड गाइस, जैसे ही अपनी सेटिंग को ओपन कर लेते हैं तो कनेक्शंस का एक ऑप्शन देखने को मिलता है, या फिर आप सर्च कर सकते हैं अपने सर्च बार पर जाकर। एंड सिंपल से इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। एंड गाइस, जैसे ही क्लिक करते हैं तो इधर पर आपको मोबाइल नेटवर्क्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इस मोबाइल नेटवर्क पर आपको सिंपल से क्लिक कर देना है। एंड गाइस, जैसे ही क्लिक करते हैं तो इधर पर आपको एक्सेस पॉइंट नेम्स का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। एंड गाइस, जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपको अपनी सिम को सिलेक्ट करना है। सेकंड पर अगर डालें हो तो सेलेक्ट कर लीजिए सेकंड वाली। एंड सिंपल से आपको इधर पर ऑप्शन देखने को मिल जाता है थ्री डॉट्स का ऊपर साइड पर राइट साइड पर, इस पर आपको क्लिक करना है। एंड रीसेट टू डिफॉल्ट के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। एंड रीसेट पर आपको सिंपल से क्लिक कर देना है। एंड गाइस, जिसके बाद आपको ऐड का ऑप्शन देखने को मिलता है। एंड ऐड के ऑप्शन पर क्लिक करना है। एंड नेम्स का ऑप्शन देखने को मिलता है, नेम्स पर क्लिक करना है। एंड इधर पर आपको वी, जो वी रहेगा वो आपका कैपिटल में रहेगा और I small में रहेगा, और फोर जी इधर पर आपको डाल देना है, जी आपका फोर जी का कैपिटल में रहेगा। एंड ओके पर आपको क्लिक कर देना है। एंड इधर पर आपको डालना है apn के ऑप्शन पर वी आई, सभी स्मॉल में रहेंगे, dot net, V I dot net डाल देना है। एंड ओके पर क्लिक कर देना है। प्रॉक्सी पोर्ट के ऑप्शन को आपको not set रखने देना है। यूजर नेम का ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पर क्लिक करना है। एंड इधर पर आपको डालना है स्मॉल लेटर में V I four G dot speed dot, आपको अपने मंथ का नेम डाल देना है। जैसे कि अभी दिसंबर चला है तो मैं दिसंबर का मंथ डाल सकता हूँ, या फिर जो भी आप मंथ के हिसाब से सेटिंग कर रहे हैं उस मंथ का नेम इधर पर डाल दीजिए। एंड सिंपल से ओके पर आपको क्लिक कर देना है। एंड ओके पर क्लिक करने के बाद पासवर्ड का ऑप्शन आपको नॉट रखने देना है। सर्वर के ऑप्शन पर क्लिक करना है, W W W dot Google dot com इधर पर आपको डाल देना है। एंड ओके पर क्लिक कर देना है। एंड इधर पर आपको M M S S C का ऑप्शन देखने को मिलता है, इसको आपको not select रखने देना है। एम एम एस प्रॉक्सी का ऑप्शन देखने को मिलता है, इसको भी आपको not select रखने देना है। एम एम एस पोर्ट को भी आपको कुछ नहीं करना। एंड सिंपल से M C C M N C को आपको कुछ नहीं करना है, ये एरिया बाय कोड सेलेक्ट रहते हैं। एंड ऑथेंटिकेशन टाइप पर आपको क्लिक करना है, पी ए पी और सी एच ई पी का ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पर क्लिक करना है। एंड apn टाइप का ऑप्शन आपको देखने को मिलता है, इस पर क्लिक करना है। डिफॉल्ट लिखा हो तो लिखा रहने देना है, अगर नहीं लिखा है तो स्मॉल लेटर में आपको डिफॉल्ट लिख देना है। एंड ओके पर क्लिक कर देना है। एंड apn प्रोटोकॉल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, इस पर क्लिक करना है। एंड सिंपल से इधर पर आपको I P V four, I P V six सेलेक्ट कर देना है। एंड इधर पर आपको apn रोमिंग प्रोटोकॉल का ऑप्शन देखने को मिलता है, I P V four, I P V six select कर देना है। एंड सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग बियरर, इस पर क्लिक करना है, फर्स्ट वाले को अनटिक करना है एंड एल टी पर आपको टिक कर देना है एंड ओके पर आपको क्लिक कर देना है। एंड सिंपल से जो आपकी सेटिंग है वो कंप्लीट हो चुकी है। थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है, सेव पर आपको क्लिक कर देना है एंड जो आपकी सेटिंग है वो कंप्लीट हो चुकी है। फिर इधर पर आपको अपनी सिलेक्ट कर लेना है न्यू सेटिंग को एंड अपने फ़ोन को रिस्टार्ट कर देना है। फिर आपको अपनी इंटरनेट की स्पीड चेक करनी है, काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगी, बट ऐसा नहीं बोल रहा मैं कि काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगी। अब जो सेटिंग की वजह से आपकी इंटरनेट की स्पीड होगी वो बिगड़ी होगी, वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगी आपकी। सो गाइस, इस सेटिंग को आपको हर मंथ के हिसाब से करना चाहिए, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि हर मंथ मैं आपको न्यू apn सेटिंग प्रोवाइड कराता हूँ फ्री में। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन जो प्रेस करना। Thanks for watching guys.